अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है proteins. इस टॉपिक में हम proteins का इंट्रोडक्शन और साथ ही proteins की इम्पोर्टेंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स टॉपिक स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल हम proteins की डेफिनेशन देखते हैं। Proteins हमारे पास क्या होती हैं? The polymers of amino acids. इसका क्या मतलब है कि बहुत सारे amino acids के यूनिट्स जब आपस में जुड़ेंगे तो वो एक ऐसा कंपाउंड बनाएंगे जिसमें कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन क्या होंगे, मौजूद होंगे। वो हमारे पास कंपाउंड क्या कहलाएगा, proteins कहलाएगा। अब यहाँ हम बात कर रहे हैं amino acids की, कि amino acids के जुड़ने से। अब जो हमारे पास amino acids हैं ये क्या होते हैं? amino acids हमारे पास एक ऐसा मॉलिक्यूल, एक ऐसी स्ट्रक्चर है जिसमें एक ही कार्बन के साथ एक अमाइनो ग्रुप, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप और एक अल्काइल ग्रुप जिसे हम साइड चेन कहते हैं वो अटैच हो और एक हाइड्रोजन भी क्या हो, अटैच हो, तो वो हमारे पास स्ट्रक्चर क्या कहलाती है, अमाइनो एसिड कहलाती है। अब इस कार्बन को जिसके साथ एक अमाइनो ग्रुप और दूसरा कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या है, अटैच है, इस हम कार्बन को अल्फा कार्बन भी कहते हैं। अब हम proteins की बात कर रहे हैं तो proteins में जो हमारे पास amino acids के नंबर हैं वो डिफरेंट protein में डिफरेंट होते हैं। मे बी फ्यू से लेकर तीन हज़ार तक या इससे ज़्यादा भी amino acids की तादाद क्या करती है, वेरी करती है। अब जो हमारे पास proteins की नेचर जो है वो भी चेंज हो जाती है। जो हमने बात की इस साइड चेन यानी कि अल्काइल ग्रुप की, अगर यहाँ हम एक ऐसा फंक्शनल ग्रुप लगा दें, जैसा कि हम यहाँ अगर H लगा दें, तो वो हमारे पास जो protein बनाएगा amino एसिड, तो वो हमारे पास जो उसकी नेचर होगी वो क्या होगी, उस protein से डिफरेंट होगी जिसमें यहाँ कोई हाइड्रोजन की बजाय कोई मिथाइल ग्रुप हो या कोई और फंक्शनल ग्रुप क्या हो, अटैच हो।
अब इस तरह जो हमारे पास proteins हैं उनमें जो amino acids की तादाद है वो क्या करती है, वेरी करती है। तो इसलिए हम क्या कहते हैं उसे, पॉलीमर्स ऑफ amino acids. अब जो हमारे पास amino acids हैं वो ऑलमोस्ट 170 टाइप्स के amino acids मौजूद हैं हमारे सेल्स में, हमारे टिश्यूज़ में। इन 170 amino acids में से 25 amino acids ऐसे हैं जो क्या करते हैं, proteins को बनाते हैं। अब उन 25 में से भी 20 ऐसे amino acids हैं जो सबसे ज़्यादा proteins को बनाते हैं। अब amino acids ये आपस में जुड़ते कैसे हैं, इनके अंदर ऐसी कौन सी ख़ास बात है जिसकी वजह से ये क्या करते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं और क्या बना देते हैं, proteins बना देते हैं। अब जब ये amino acids आपस में जुड़ते हैं तो इनके दरमियान एक बॉन्ड बनता है जिसे हम कहते हैं peptide bond, जिससे हमारे पास क्या होती है, proteins की फॉर्मेशन होती है। अब ये हमारे पास एक अमाइनो एसिड है जिसमें एक अमाइनो ग्रुप है और दूसरा कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। इसी तरह एक और दूसरा अमाइनो एसिड क्या होगा, वो क्या करेगा, इस अमाइनो एसिड के साथ अटैच होगा। कैसे अटैच होगा, उस अमाइनो एसिड का कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ठीक है, और इस अमाइनो एसिड का अमाइनो ग्रुप आपस में जिस बॉन्ड के ज़रिए जुड़ते हैं उस बॉन्ड को हम क्या कहते हैं, peptide bond. अब देखें, the amine group of one amino acid क्या करता है, रिएक्ट करता है किसके साथ, carboxylic group of another amino acid, जिससे हमारे पास क्या बन जाता है, कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड बन जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, peptide bond कहते हैं। इसी तरह जो हमारे पास proteins होती हैं वो उनके अंदर पॉलीपेप्टाइड्स बॉन्ड्स मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से हमारे पास एक protein की कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन होती है। अगर तो हमारे पास दो अमाइनो एसिड, जैसा कि यहाँ हम देखें, एक अमाइनो एसिड ये है जिसका कार्बोक्सिलिक ग्रुप और दूसरा अमाइनो एसिड ये है हमारे पास जिसका अमाइन ग्रुप आपस में क्या कर रहे हैं, रिएक्ट कर रहे हैं और कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड बना रहे हैं, जिसे हम peptide bond कहते हैं। तो ये हमारे पास protein बनाएंगे, ऐसी protein बनाएंगे जिसमें dipeptide bond होगा।
इसी तरह अब इन amino acids को हम देखें जो कि peptidebond बना चुके हैं, इसका अमाइन ग्रुप फ्री है और इसका कार्बोक्सिलिक ग्रुप फ्री है। इसी तरह यहाँ एक और अमाइनो एसिड आके जिसका अमाइन ग्रुप होगा वो इसके साथ एक और peptidebond बना देगा। इसी तरह एक ऐसा अमाइनो एसिड जिसके साथ कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट होगा वो इस अमाइन ग्रुप के साथ क्या होगा, अटैच होगा और एक और peptidebond बनाएगा। तो इस तरह हमारे पास डाईपेप्टाइड, ट्राईपेप्टाइड, tetrapeptide और सोन यानी कि पॉलीपेप्टाइड्स बॉन्ड proteins में क्या कर सकते हैं, बन सकते हैं। ठीक हो गया स्टूडेंट्स, क्लियर। अब हम डिस्कस करते हैं importance of proteins. Proteins की हमारी बॉडी में क्या इम्पोर्टेंस है। Proteins का फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे पास इम्पोर्टेंट रोल है वो है स्ट्रक्चरल रोल, यानी कि जो हमारी बॉडी के अंदर सेल मेम्ब्रेन, सेल की जो आउटर कवरिंग होती है उसे हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। उसकी जो स्ट्रक्चर है वो कैसे बनी हुई है, वो इन proteins के साथ साथ लिपिड्स भी मौजूद होते हैं उस स्ट्रक्चर में, तो उससे मिलकर बनती है। इस तरह proteins क्या करती हैं, स्ट्रक्चरल रोल प्ले करती हैं। और इसके साथ साथ जो हमारे पास इंजाइम्स हैं जो कि हमारी बॉडी में डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस को कैटलाइज करते हैं, उनकी जो नेचर होती है वो भी क्या होती है, proteins इन नेचर होते हैं। इस तरह वो हमारे डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस को कंट्रोल करते हैं हमारी बॉडी में। इसी तरह जो हमारे पास हार्मोन्स हैं उनकी भी जो नेचर है वो क्या है, proteins इन नेचर होते हैं, जो कि डिफरेंट मेटाबॉलिक प्रोसेसेस जो हो रहे होते हैं हमारी बॉडी में उनको रेगुलेट कर रहे होते हैं। और कुछ proteins ऐसी होती हैं हमारे पास जो कि कैरियर के तौर पर एक्ट करती हैं, जैसा कि हीमोग्लोबिन जो कि हमारे ब्लड में ऑक्सीजन को क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है। और हीमोग्लोबिन जो हमारे पास है वो क्या है, एक protein है। और इस तरह एक protein हमारे पास एज आ कैरियर के तौर पर भी काम कर रही है हमारी बॉडी में। इसी तरह जो हमारे पास एंटीबॉडीज़ हैं जो कि कब बनती हैं, जब हमारे जिस्म में पैथोजेंस यानी कि बीमारी पैदा करने वाले जरासीम दाखिल हो जाते हैं, उनके ख़िलाफ़ जो लड़ती हैं वो हमारे पास क्या कहलाती हैं, एंटीबॉडीज़। और इन एंटीबॉडीज़ की भी नेचर क्या है कि ये भी proteins हैं। इस तरह ये हमारी बॉडी को उन पैथोजेंस के ख़िलाफ़ क्या करती हैं, डिफेंड करती हैं, ताकि वो हमारी बॉडी में कोई डिजीज़ काज ना करें।
इसके अलावा जो हमारे पास ब्लड क्लोटिंग है, यानी कि जब इंजरी हो जाती है, जब कोई चोट लग जाती है या कोई या जब कोई एक्सीडेंट होता है, उसके बाद जो हमारे पास ब्लीडिंग होती है उसको स्टॉप जो कराती हैं ब्लड क्लॉटिंग proteins. इस तरह ब्लड क्लॉटिंग में भी proteins का क्या है, इम्पोर्टेंट रोल है। इसी तरह कुछ proteins ऐसी होती हैं जो हमारी बॉडी में मूवमेंट काज करती हैं। अब कैसे, अगर हम सेल डिवीजन की बात करें, उसमें जो हमारे पास माइटोसिस एक फेज़ है, उसमें जो क्रोमोसोम्स हैं वो सेल डिवीजन के दौरान दो डिफरेंट पोल पर जब जाते हैं एनाफेज के दौरान, उन क्रोमोसोम्स की जो मूवमेंट है वो भी हमारे पास स्पेसिफिक proteins की वजह से होती हैं। इस तरह हमारे पास जो proteins हैं वो क्या करती हैं, मूवमेंट को काज करती हैं। जी तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक। आई होप सो कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।